नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप हमारे साथ देखना शुरू कर चुके हैं प्राइम डिबेट। सबसे पहली बात तो यह है कि जो हमारा देश है वो विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और विश्व के सबसे बड़े लोकतंत्र होने के चलते यहाँ पर लगातार चुनावी सरगर्मियाँ चलती रहती हैं। कभी निकाय चुनाव, कभी पंचायत चुनाव, कभी प्रधानी चुनाव, कभी विधानसभा चुनाव, कभी राज्यसभा सांसदीय चुनाव और कभी लोकसभा चुनाव। और ये प्रक्रिया लगातार चलती रहती है कि विधानसभा चुनाव अलग अलग राज्यों में समय समय पर होते रहते हैं, निकाय चुनाव अलग अलग राज्यों में होते रहते हैं, क्योंकि पटकथा देश की जो एक जो ढांचा है व्यवस्था का वो लगभग लगभग एक ही है। तो जो प्रक्रिया है वो लगातार चलती रहती है और राजनीतिक सरगर्मियां जो है वो बनी रहती है। पर अगर चुनावों की बात करें तो सबसे बड़ा चुनाव वो होता है देश का आम चुनाव यानी लोकसभा चुनाव, जिससे ये स्पष्ट होता है कि आने वाले समय में सरकार किसकी बैठेगी, कौन सी पार्टी केंद्र की सबसे ऊंची कुर्सी पर आसीन होगी, क्योंकि ये जो चुनाव है ये सब कुछ निर्धारित कर देता है। और इस चुनाव की सरगर्मियां जैसे ही वो चुनाव खत्म होता है अगले चुनाव की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। अगर इस पटकथा की बात करें तो दो जो महत्वपूर्ण पार्टियां हैं देश की, जो कि राष्ट्रीय पार्टियां हैं, और वो है भाजपा और कांग्रेस। भाजपा अपने जो संगठन का जो ढांचा है उसको लगातार बदलाव करती रहती है और लगातार लोगों को नई नई जिम्मेदारियों के साथ साथ क्या व्यवस्था लेके हमको चलना है इस पर लगातार चर्चा होती है और बैठकें होती है और सबकी उनको जिम्मेदारियां दी जाती हैं। कहे अनुसार भारतीय जनता पार्टी जब से चुनाव खत्म होता है दूसरे चुनाव की तैयारियां वहां शुरू हो जाती है। तो दूसरी तरफ अगर कांग्रेस पार्टी की बात करें तो बड़ी पार्टी है, आज़ादी के पहले की पार्टी है और लगातार वो पार्टी भी सतत कार्यक्रमों के माध्यम से जनता से जुड़ी रहती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाजपा के अलावा कांग्रेस की कई प्रदेशों में सरकार और जिसके चलते वहाँ पर भी प्रक्रिया चलती रहती है। पर कहीं ना कहीं जो बदलाव जो होते हैं, जो नियुक्तियाँ होती हैं, जो पद होते हैं, जो जिम्मेदारियाँ होती हैं और जो संगठन को ढांचा को मजबूत करने की जो एक योजनाएं होती हैं, कहीं ना कहीं वहाँ पर कुछ जो चीज़ें हैं वो कांग्रेस पार्टी में बेहतर नहीं हो पा रही हैं और लगातार इस तरफ कोशिश की जा रही है, पर अब भी कहीं ना कहीं कमियाँ हैं। क्योंकि अभी अगर आपको बड़ी लड़ाई लड़नी है तो उसकी शुरुआत आपको कर देनी चाहिए। अगर शुरुआत बेहतर होती है तो निश्चित रूप से उसके परिणाम अच्छे आते हैं। जैसा कि विधानसभा चुनाव में हुआ कि कांग्रेस पार्टी समय से पहले अगर सक्रिय होती और कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव अगर प्रियंका गांधी वाड्रा जो लड़की हूँ लड़ सकती हूँ और तमाम तरह की योजनाओं को लेके आई, अगर वो कुछ समय पहले लाई होती तो शायद वो परिणाम सामने आते जिसकी उम्मीद कोई नहीं कर सकता था।
पर परिणाम जो आए हैं वो सबके सामने है। तो वहीं आम आदमी पार्टी भी लगातार प्रयास कर रही थी। अब आम आदमी पार्टी चूंकि विधानसभा चुनाव में कोई चमत्कार नहीं कर पाई, इसके चलते आम आदमी पार्टी बहुत सक्रिय होकर जो राष्ट्रीय मुद्दों की बात करें चाहे अपने राज्य के मुद्दे की बात करें, लगातार वो सरकार को घेरने का काम कर रही है। तो वहीं अगर सपा की बात करें, हालांकि 111 सीटों के साथ मजबूत विपक्ष की भूमिका में है, पर चुनाव के बाद जिस तरह से एक प्रकार से निष्क्रिय अवस्था में है, तो कहीं ना कहीं प्रश्न चिन्ह लगता है और लगता है कि क्या विपक्ष अपनी भूमिका निभा पाएगा। यह मामला इसलिए गंभीर है क्योंकि कल ममता बनर्जी के एक नेता केविन ओब्रायन ने एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि महागठबंधन की जरूरत नहीं पड़ेगी और जो पार्टियां हैं वो अपने अपने राज्य में bjp को कड़ी चुनौती दें। इस बयान के मायने क्या है? पर सबसे बड़ी बात है कि bjp को चुनौती कौन दे सकेगा, कि bjp को चुनौती देना इतना आसान नहीं है। और इस समय उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो विपक्ष की भूमिका में कौन सी पार्टी 2024 के लिए bjp को कड़ी टक्कर देती नजर आएगी, ये आज का मुद्दा है। और मुद्दा अहम इसलिए है क्योंकि ये मुद्दे के माध्यम से हम समझ सकेंगे कि कौन सी पार्टी 2024 में bjp के सामने सबसे बड़ी कठिनाई पैदा करती नजर आएगी। थोड़ा सा इस पर चिंतन करेंगे तो समाजवादी पार्टी जो कि 111 विधायक के साथ विपक्ष की भूमिका में, पर वो सक्रियता अब तक अखिलेश यादव और उनकी पार्टी द्वारा नहीं दिखाई दी है। धरातल की बात करें, केवल ट्वीट की राजनीति की बात करें तो वो जरूर है, पर अब तक सक्रिय राजनीति उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के द्वारा नहीं दिखाई दी। तो वहीं अगर हम बात करें जो उनके सहयोगी दल सुभाषपा, वो उनसे अलग हो चुके हैं और उनके बयान ही थे कि एसी से हमसे बाहर निकलना पड़ेगा, और इन्हीं बयानों के चलते वहां पर स्थिति पलट गई और गठबंधन लगभग लगभग टूट गया। उसके बाद अगर हम बात करते हैं आम आदमी पार्टी की, तो आम आदमी पार्टी आपको बता दूं कि 28 अगस्त से यूपी में पदयात्रा शुरू करने वाली है और ये पदयात्रा महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी को लेकर है। तो यहाँ पर जो व्यवस्था है वो बेहतर है और साथ ही साथ व्यवस्थाओं के चलते आम आदमी पार्टी सक्रिय विपक्ष की भूमिका निभाती नजर आ रही है। पर अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस भी अब एक नई यात्रा की शुरुआत करने वाली है। 7 सितंबर से इसकी शुरुआत स्वयं राहुल गांधी करेंगे तमिलनाडु से, और 3500 किलोमीटर की यात्रा रहेगी, 12 राज्य और 2 केंद्र शासित प्रदेशों से यात्रा गुजरेगी। तो कहीं ना कहीं अब जो कांग्रेस है वो भी सक्रिय राजनीति की तरफ बढ़ रही है और उनका मानना यह है कि हमको आगे बढ़ना है और 24 के चुनाव में bjp को कड़ी टक्कर देनी है। तो इस बार जो मुद्दा हमारा है कि विपक्ष की भूमिका कौन निभाएगा, ये हमारा मुद्दा है। और आपको आज के मेहमानों से रूबरू करा दूं, भारतीय जनता पार्टी से देशबंधु दीक्षित जी अपना पक्ष रखेंगे, समाजवादी पार्टी से मयंक यादव जी अपना पक्ष रखेंगे, कांग्रेस पार्टी से विनोद सिंह जी अपना पक्ष रखते नजर आएंगे और प्रसपा से सत्यजीत अतवारा जी अपना पक्ष रखते नजर आएंगे। तो पहला जो हमारा सवाल रहेगा वो विनोद सिंह जी से रहेगा। विनोद जी, शुरुआत हो चुकी है और कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत करेगी 7 सितंबर से। बड़ा अभियान है, 3500 किलोमीटर की यात्रा, 12 राज्य 2 केंद्र शासित प्रदेश। क्या मानते हैं कि 2024 के चुनाव में जहां bjp संगठन की तैयारी में लगी हुई है, कांग्रेस कहां तक टक्कर देती नजर आएगी?
देखिए, पूरी तरीके से ये यात्रा अपने आप में नायाब होगी, परिवर्तक होगी। जिस प्रकार भारतीय जनता पार्टी ने देश में झूठ का, जुमले का वातावरण बना रखा है, संविधान को तार तार करने का काम किया है, कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस नेतृत्व ने ये मन बनाया है कि भारत जोड़ो के अभियान से वो सब उपेक्षित आवाज़ें जो जन सरोकार के मुद्दे को सीधा एड्रेस करने का काम करती हैं, और दुर्भाग्यपूर्ण तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक उन पर कोई ध्यान नहीं दिया। और अगर किसी चैनल ने, किसी स्वतंत्र टिप्पणीकार ने, किसी विद्वान ने, किसी भी व्यक्ति ने अगर उसको आगे लाने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने इन प्रकार उसकी उपेक्षा करने का काम किया, उस आवाज़ को दबाने का काम किया। तो ये लोकतंत्र बड़ी लड़ाई है, लोकतंत्र को बचाने के लिए, लोक स्वर को स्वर देने के लिए और देश में एक सकारात्मक बदलाव के लिए जिसमें हमारे राजनीतिक संवैधानिक मूल्य सुरक्षित रहें, आम आदमी, गरीब, महिला, उपेक्षित लोग, आदिवासी लोग, सब लोग कोई किसी बिना अवरोध के और बिना किसी क्लास के, ये पूरा अपने आप में निर्णायक यात्रा रहेगी। और ये भारत के तस्वीर को बदलने के लिए भारतीय जनता पार्टी की मनमर्जी, तानाशाही रवैये के खिलाफ व्यापक जन समर्थन, हम पूरी तरीके से आशावादी हैं, क्योंकि हमारी मंशा, इच्छा बिल्कुल साफ है। अब हम भारतीय जनता पार्टी के झूठ फरेब की राजनीति को और बढ़ने नहीं दे सकते। हम इस आह्वान के साथ निकलेंगे, इस सोच के साथ निकलेंगे कि देश में की आवाज को एक स्वर दे सकें, उनको बल दे सकें और उनकी आवाज में आवाज डाल के उनके साथ देश बचाने की लड़ाई, इसका मुख्य उद्देश्य, मुख्य फोकस रहेगा।
विनोद भाई, मैं देख रहा हूं कि चुनाव मार्च परिणाम आया, उसके बाद लगातार जो आम आदमी पार्टी है वो सक्रिय नजर आ रही है। कांग्रेस को क्या समय लग गया कि दिक्कतें रही कि रणनीति बनाने में भी समय लग रहा है, और सबसे बड़ी बात है कि अब तक कांग्रेस का जो प्रदेश अध्यक्ष है वो अब तक क्लियर नहीं हो पाया है। अजय कुमार लल्लू के हटने के बाद अब तक कोई प्रदेश अध्यक्ष पर चयन नहीं हो पाया है। क्या मानते हैं, बिना प्रदेश अध्यक्ष के, बिना सेनापति के कैसे इन यात्राओं के माध्यम से आप जन संदेश दे पाएंगे?
नहीं, बिल्कुल। देखिए, जहां तक यात्रा का सवाल है गौरव जी, तो इसका कोऑर्डिनेशन, समन्वय पूरी तरीके से अलग होगा और सब इसमें कोई प्रदेश अध्यक्ष नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, सब अपनी भूमिका को सुनिश्चित करते हुए इसमें सहयोग देने का काम करेंगे।
जी जी
और ये चूंकि एक जन यात्रा होगी तो इसका सारे दल से, जो भारतीय जनता पार्टी के भी लोग और पार्टियों के भी जो लोग उपेक्षित लोग हैं, जिनके साथ अन्याय हुआ, सम्मान नहीं मिल पाया, वो सभी लोगों का इसमें स्वागत है।
जी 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 जी
और ये दलगत राजनीति से ऊपर की बात है, जो इसका भाव है, और ये ऐसे आएगा भी निकल के।
जी जी
लेकिन आपने जो सवाल पूछा वो सही है, ठीक है।
जी
देखिए, चुनाव परिणाम अपने अपेक्षित नहीं आने पे हर पार्टी जो है उस पर विचार विमर्श करती है।
जी
अभी वो दौर चल रहा है, आप कह सकते हैं हमें थोड़ा सा समय ज़्यादा लग रहा है, लेकिन हम पूरी तरीके से आश्वस्त हैं।
मंथन करती है। जी
कांग्रेस कार्यकर्ताओं की एक लंबी फौज है, कोई भी जिम्मेदारी निभाने के लिए उत्तर प्रदेश हो या देश का कोई कोना हो, कोई क्षेत्र हो, कोई प्रदेश हो, कांग्रेस कार्यकर्ता पूरी जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी कांग्रेस नेतृत्व के द्वारा उसको निभा के, और जो आपने कहा जैसे लल्लू जी हमारे बहुत मेहनती और जन सरोकार के मुद्दों को एड्रेस करते हुए उनकी आवाज़ बनने का काम करते थे, मैं इतना आश्वस्त कर सकता हूं इस बार जिसको भी भूमिका मिलेगी वो उनसे भी दुगनी तिगनी स्फूर्ति के साथ, ऊर्जा के साथ उनके काम को अंजाम देगा और उनकी ही लाइन को आगे खींचने का काम करेगा।
जी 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 जी। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी देशबंधु दीक्षित जी जुड़े हुए हैं। देशबंधु भाई, आज बड़ी बैठक हुई, नवनियुक्त संगठन महामंत्री धर्मपाल सिंह के द्वारा एक बड़ी बैठक का आयोजन किया गया, संबोधित किया गया। क्या मानते हैं कि bjp लगातार बैठकें कर रही है तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी, कांग्रेस पार्टी भी अब मोर्चे पर है और लगातार सक्रियता बनाई हुई है। इस बार 24 के चुनाव में पार्टियां कड़ी टक्कर देती नजर आई। हालांकि जो मुख्य विपक्षी पार्टी है सपा उत्तर प्रदेश में, वो अब तक उतनी सक्रियता नहीं दिखा पाई है। क्या मानते हैं?
नहीं, देखिए, <clears throat> आज हमारे प्रदेश महामंत्री संगठन ने अपना नवीन दायित्व है और भारतीय जनता पार्टी का देखिए ये इतिहास रहा है गौरव भाई कि हमेशा हम कोई भी तैयारी करते हैं तो हमारी एक सांगठनिक क्षमता होती है और हम अपने विचार विमर्श करके सभी पदाधिकारियों की उनकी एक भूमिका रखकर कितने भी चुनाव हुए, आगामी आपने जो भी चुनाव देखे 2014 से लेकर 2022 तक विभिन्न प्रदेशों में और देश में लोकसभा चुनाव भी हुए, हमारे भारतीय जनता पार्टी का 1 करोड़ों कार्यकर्ताओं में सबने अपनी अपनी भूमिका आई और उसी का नतीजा है कि आज 18 राज्यों में हमारी सरकार है और उत्तर प्रदेश में इतिहास रचते हुए भी हमने दोबारा आदित्यनाथ योगी सरकार को पुनः स्थापित किया।
जी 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 जी
अब रही बात सपा और कांग्रेस की सरकारों के, तो इसके ऊपर मैं टिप्पणी नहीं कर सकता हूं। आपने खुद ही देखा, अभी इनके सहयोगी दल ने कहा कि कमरे के अंदर बैठ के ट्विटर खेल के जनता के जुड़े मुद्दों को ये कितना आत्मसात करते हैं, इससे कोई छुपा नहीं है।
जी
आप जब जनता के बीच जाते हैं नहीं, आप जनता से आपका जुड़ाव नहीं, जनता से आपका कोऑर्डिनेशन नहीं है, तो आपकी तैयारी किस बात की है? देखिए, लोकतंत्र में जनता जनार्दन का ही फैसला सर्व मान्य होता है।
अरे तो जनता के सवाल आप क्यों नहीं लेते हैं?
<clears throat>
आज तक आपको ये हिम्मत क्यों नहीं आई कि आप जनता के सवालों का सीधा जवाब दे सकें?
देखिए, मैंने आपके बात को धैर्यपूर्वक सुना, तो मैं चाहूंगा कि आप भी धैर्यपूर्वक मेरी बात को सुने।
प्रधानमंत्री नहीं, धैर्य आप लेकिन धैर्य की परीक्षा ले रहे हैं देशवासियों के, देशवासियों के धैर्य की परीक्षा आपको नहीं
और रही बात कांग्रेस की बात देखिए, कांग्रेस के बारे में गौरव भाई आज मैं इतना ही टिप्पणी करना चाहता हूं कि वो इतिहास के पन्नों की पार्टी बन के रह गई है।
लेने दी जाएगी। अच्छा, ये अहंकार है आपका, आपका अहंकार जल्दी ही चूर
और ये आपको इसके आप मान लीजिए
जी
करेगी देश की सम्मानित जनता।
इनके युवा राजकुमार देख रहे हैं आज खुद ही जो है एक मामले में फंसे हुए रोज ईडी और सीबीआई के सामने पेश हो रहे हैं। और आप बताइए इनके पास न कोई विजन है न कोई दृष्टिकोण है।
जी
ये भारतवर्ष के, आप उत्तर प्रदेश में इनकी अभी राजनीतिक स्थिति क्या हुई और आपने देख लीजिए किसी भी राज्य का
जी
अरे अपने यहाँ का सर फुटव्वल देखिए भाई, अपने यहाँ की खींचातानी देखिए, अपने यहाँ का आपसी विरोध देखिए।
चुनाव का परिणाम उठाकर देख लीजिए कि जनता जनार्दन ने इनको एक बार नहीं अनेकों बार जो है पटल से बाहर कर दिया है और विभिन्न प्रकार के चुनाव परिणाम में भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति पर अपना आशीर्वाद प्रदान कर दिया है।
अरे दीक्षित जी, आपके यहाँ जो सर फुटव्वल है उसके बारे में प्रकाश डालिए। आपके यहाँ जो पावर गेम की राजनीति चल रही है, क्यों बार बार पावर सेंटर बदलते जाते हैं?
और बात रही हमारे मुख्य उत्तर प्रदेश की बात की आपने, मुख्य विपक्षी दल जो है समाजवादी सरकार, उसका ही एक सहयोगी दल देखिए उनसे अलग हो गया।
देखिए उदाहरण
केवल मात्र यह बात होती है।
देखिए, इनकी पार्टी घर के झगड़े से बुरी तरीके से परेशान है,
देखिए जनता से अगर आप जुड़े हैं, जनता के दुख दर्द बात के बात करना है, आप इतने प्रतिष्ठित चैनल पे इतने प्रतिष्ठित समाचार एंकर के सामने आप कह रहे हैं जनता से जुड़े, गरीबों से जुड़े, किसान के मुद्दे, महिला के मुद्दे, आप बताइए कहाँ नजर आते हैं आप?
तो उसमें आपत्ति है आपको? मैंने गरीबों की बात भी नहीं की जाएगी गौरव जी के prime TV के प्राइम कार्यक्रम में।
और गौरव भाई आपको मैं यह बता दूं, ये लोग कभी भी, ये लोग केवल टीवी चैनलों में आकर शाम को भाषण देते हैं, जनता के दुख दर्द के साथ इनका कोई लगाव नहीं।
क्या बात करते हैं, गरीबों से आपको इतनी नफरत क्यों है? नहीं, उपेक्षित गरीबों महिलाओं से आपको इतनी समस्या क्या है? उनको कांग्रेस पार्टी ने स्वर देने का काम किया, सम्मान देने का काम किया, उनकी यथास्थिति को आवाज देने का काम किया, आपको समस्या होने लगी।
आज एक कांग्रेस पार्टी की बात होती है, एक दर्जन से ज्यादा चुनाव हारने के बाद भी इनकी यथास्थिति ये है कि ये फिर भी है कि आप इन शर्मसार होकर फिर आके टीवी चैनलों पर बात करते हैं, गरीबों की बात करते हैं, युवाओं की बात करते हैं, महिलाओं की बात करते हैं, लेकिन न संसद पे न सड़क पर
मतलब गरीबों की बात भी कोई नहीं उठा सकता ईमानदारी के साथ। आप चूंकि सत्ता में हैं, अहम और दम्भ में चूर हैं, तो आप नहीं उठाने देंगे गरीबों की
जी
कहीं आपको विपक्ष नजर
बात।
बारी बारी बारी
नहीं आता।
आपकी सोच के खिलाफ ही कांग्रेस
विपक्ष हताश है, निराश
बारी बारी
पार्टी जनयात्रा करेगी और आपका पर्दाफाश करने का काम करेगी।
है और एक तरह से हाथ की कुंठा में परिवर्तित है।
जी
इनको यही नहीं समझ में आ जाता है। और गौरव भाई आज मैं कह देता हूं, 2024 में श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी के
ठीक है ठीक है ठीक है।
अरे
नेतृत्व में हम एक ऐतिहासिक इतिहास रचेंगे और देखिएगा पुनः तीसरी बार वह लोकतंत्र के सबसे बड़े मंदिर में प्रधानमंत्री के पद पे जाएंगे।
देशबंधु भाई, सबसे बड़ी बात तो कांग्रेस को तो आपने देशबंधु भाई बता दिया है कि जो है इतिहास के पन्नों की पार्टी आप बता रहे हैं, तो आम आदमी पार्टी क्या करेंगे भाई? आम आदमी पार्टी लगातार सक्रिय है और 28 अगस्त से इनकी जो है इनकी भी यात्रा निकलने वाली है, पदयात्रा महंगाई, भ्रष्टाचार और बेरोजगारी के खिलाफ, और लगातार उत्तर प्रदेश में जब से चुनाव हुए, विधानसभा चुनाव, उसके लगातार सक्रिय बने हुए हैं। आम आदमी पार्टी लगातार आपके खिलाफ यहाँ पर जंग लड़ती नजर आ रही है। 24 के चुनाव में आपको कड़ी टक्कर देती नजर आएगी, क्या मानते हैं?
गौरव भाई जैसे बात आपने कही आम आदमी में, देखिए लोकतंत्र में सभी पार्टियों को अपने कार्यक्रम निश्चित करने के लिए अपनी रीति नीतियां और निर्धारण करने का हक है और वो अपनी नीति निर्धारण अपना एक योजना लेके जनता के पटल पे जाती है, लेकिन अंतिम फैसला जनता जनार्दन का होता है।
जी
अभी आपने मार्च में देखा कि कुछ माह पहले ही जनता जनार्दन ने भारतीय जनता पार्टी की नीति नियंताओं की और हमारी जो भी किए गए कार्य हैं और जनता से जुड़े
जी
जो बोलना है बोलने, फिर आप लोगों को छोड़ देंगे।
हुए जो मुद्दे हैं उस पर अपना आशीर्वाद प्रदान करके
हम्म
हमें विजयश्री प्राप्त कर दी और पुनः yogiadityanath के नेतृत्व में हमारी पुनः सरकार बनी, जो कि 37 साल का एक रिकॉर्ड रहा। अब मैं बात करता हूं, आपने बात की आम आदमी पार्टी है तो उनको स्वेच्छा है वो पद यात्रा निकालें, वो आंदोलन करें, लेकिन आम आदमी पार्टी की क्या स्थिति आपने देखा और उसके बाद आप देखेंगे हमारे मुख्य विपक्षी दल समाजवादी पार्टी की आप हालत क्या देख रहे होंगे कि वही जो उनके संगठन, आपको बता दूं ये अवसर, आपको ये बता दूं ये अवसरवादिता है।
भाई आम आदमी पार्टी के तो डिप्टी सीएम का फोटो और तारीफ न्यूयॉर्क टाइम्स में निकली थी, वही देखे थे।
और देखिए जब गौरव भाई, जब चुनाव आने वाले होते हैं तो ये सारे विपक्षी दल होते हैं, एक सगुफा लेके जनता के बीच जाते हैं और जनता जनार्दन बार बार इनको मुंह की खानी पड़ती है।
जी।
और जनता जनार्दन जानती है कि इनके चाल चरित्र और चेहरे में हमेशा अंतर रहा है।
जी।
आप बताइए, जब ये नहीं आपके इनको जनता की गरीबी से मतलब है, न महिला से मतलब है, न युवा से मतलब है, न किसी के दुख दर्द से मतलब है।
जी।
कमरे में ट्विटर खेल के राजनीति के मुद्दे पर न संसद में नजर आते हैं न सड़क पे नजर आते हैं। आप बताइए, अनेकों चुनाव हुए, जनता जनार्दन ने बार बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार को अपनी मुहर लगाकर पुनः स्थापित किया।
जी।
यह हमारी नीति है, हम जनता से जुड़े हैं और हमारा भारतीय जनता पार्टी का करोड़ों करोड़ों कार्यकर्ता जो है देश और प्रदेश की जनता के हितों के साथ जुड़ा हुआ है।
चले चलिए और मेहमानों को भी ले लेते हैं। तो आपके मुताबिक कांग्रेस और आम आदमी पार्टी चुनौती नहीं बन रही आपके लिए? आपके मुताबिक चुनौती नहीं बन रही है?
नहीं, बिल्कुल नहीं गौरव भाई, गौरव भाई हमारे लिए कभी कोई चुनौती रही ही नहीं है।
अच्छा।
ये आपने देख लिया है, पिछले 8 वर्षों में आपने देखा होगा 1.5 दर्जन से ज्यादा चुनाव हुए हैं और जनता जनार्दन का ही फैसला अंतिम फैसला होता है लोकतंत्र में।
इतना अहंकार, अरे वाह।
आप अपनी योजनाओं को लेकर जाइए, भारतीय जनता पार्टी अपनी योजनाओं को लेकर जा जाती है, जनता जनार्दन फैसला करेगी कि कौन किसकी सरकार बनेगी और कौन
चलिए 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 चलिए, बाकी को भी लेते हैं जी, बाकी को मेहमानों को भी लेते हैं। ठीक है ठीक है दीक्षित जी, ठीक है ठीक है ठीक है दीक्षित जी, हो गया। इमरान भाई हमारी पार्टी जुड़े हुए हैं, दीक्षित जी की पूरी बातें सुनी और कह रहा है कि कोई चुनौती नहीं है हमारी पार्टी।
बंद कर दीजिए ये लाइट जला।
देखिए, अगर आम आदमी पार्टी को ये चुनौती नहीं समझ रहे हैं तो गुजरात में जो बेचैनी दिख रही है वो क्यों दिख रही है? आज ईडी को सीबीआई पे काम, ईडी और सीबीआई को अपने लठैत के रूप पे जो काम पर लगा रखा है दिल्ली में, वो क्यों लगा रखा है? भारतीय जनता पार्टी,
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए
देशबंधु भाई
अरे दीक्षित जी मैं
देखिए, जो दोषी होगा
बोलने बोलने दीजिए, बारी बारी दीक्षित जी, बारी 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 जवाब दिया जाएगा।
बात कर लूँ फिर आप करिएगा, आप बोलिएगा। मैं बहुत शांति से आपको सुन रहा था, आप भी सुन लीजिए।
जी जी
दरअसल मामला क्या है कि भारतीय जनता पार्टी अभी तक जब कहीं भी चुनाव लड़ने के लिए जाती थी तो वो चाहे जिला पंचायत का चुनाव लड़े, चाहे नगर निकाय का चुनाव लड़े, चाहे विधानसभा का चुनाव लड़े, चाहे लोकसभा का चुनाव लड़े, वो विपक्षी पार्टियों से सिर्फ एक सवाल करती थी कि मोदी के सामने कौन, मोदी के सामने कौन, मोदी के सामने कौन।
जी।
और विपक्षी पार्टियों के पास कोई ऐसा चेहरा नहीं होता था, कोई ऐसा जवाब नहीं हो सकता था जिससे वो इनका मुंह बंद कर पाए। लेकिन अब पंजाब चुनाव के बाद जब से परिणाम आए हैं, पूरे देश के अंदर चर्चा हो रही है कि नरेंद्र मोदी को अगर कोई टक्कर दे सकता है, उनको कोई हरा सकता है, तो उस नेता का नाम अरविंद केजरीवाल है। अगर भारतीय जनता पार्टी के अहंकार को कोई चकनाचूर कर सकता है तो उस पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी है, जिसने शिक्षा और स्वास्थ्य के क्षेत्र में अभूतपूर्व काम करके दिखाया, वो मॉडल विकसित करने का काम किया जिसकी आज चर्चा पूरे देश के अंदर हो रही है, पूरी दुनिया के अंदर हो रही है।
दिल्ली का जो हमारा शिक्षा मॉडल था उसकी न्यूयॉर्क टाइम्स में भी तारीफ होती है। कोई भी विदेश से अगर यात्रा करने के लिए आता है हिंदुस्तान के दौरे पर, उसको दिल्ली मॉडल पसंद आता है। सिंगापुर में चर्चा दिल्ली मॉडल की होती है। जब अमेरिका से डोनाल्ड ट्रंप आते हैं, उनके साथ उनकी पत्नी आती है, वो उत्तर भारत के किसी सरकारी स्कूल को देखने की इच्छा जाहिर करती हैं, तो नरेंद्र मोदी जी उनको गुजरात का स्कूल नहीं दिखाते, उनको उत्तर प्रदेश का स्कूल नहीं दिखाते, उनको हरियाणा का स्कूल नहीं दिखाते। तब देश का गौरव बचाने के लिए अगर कोई स्कूल नजर आता है सरकारी स्कूल, तो अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया का बनाया हुआ दिल्ली का सरकारी स्कूल नजर आता है। तो कुल मिलाकर चाहे आप शिक्षा व्यवस्था की बात कर लें, स्वास्थ्य की बात कर लें, फ्री बिजली देने की बात कर लें, अच्छी बिजली देने की बात कर लें, 24 घंटे बिजली देने की बात कर लें, चाहे महिलाओं को बस यात्रा फ्री देने की बात कर लें, बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा फ्री देने की बात कर लें, हर मामले में अगर किसी ने अभूतपूर्व काम करके दिखाया है, एक अच्छा गवर्नेंस का मॉडल देने का काम किया है, तो वो आम आदमी पार्टी ने किया है, जिसकी वजह से आज जगह जगह चर्चा हो रही है। उत्तर प्रदेश के अंदर जिन वोटरों ने आम आदमी पार्टी को विधानसभा चुनाव में वोट नहीं किया, आज वो कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला कर सकते हैं। आम आदमी पार्टी अपने मॉडल के दम पर, दिल्ली और पंजाब के मॉडल के दम पर भारतीय जनता पार्टी को हरा सकती है। उससे भारतीय जनता पार्टी की बेचैनी खुद बता रही है। आप देखिए, भारतीय जनता पार्टी को न तो कांग्रेस दिख रही, न कोई दूसरी विपक्षी पार्टी दिख रही है। आज आम आदमी पार्टी के नेताओं के पीछे पड़े हुए हैं। क्यों पीछे पड़े हुए हैं? क्योंकि आम आदमी पार्टी के इन्हीं नेताओं ने दिल्ली में जो गुड गवर्नेंस का मॉडल है उसको तैयार किया है, जो मॉडल लेकर आम आदमी पार्टी अब पूरे देश के अंदर जा रही है और भारतीय जनता पार्टी को हराने का काम करेगी। गुजरात से उसकी शुरुआत होने जा रही है। 2024 चुनाव की पटकथा गुजरात चुनाव से आम आदमी पार्टी लिखने जा रही है। यही बेचैनी नरेंद्र मोदी जी की भी और यही बेचैनी भारतीय जनता पार्टी की है।
हमारे साथ अतवारा जी जो मौजूद है प्रसपा से। अतवारा भाई, नए प्रदेश अध्यक्ष बना दिए गए आदित्य यादव, उसके बाद लगातार ये व्यवस्थाएं चल रही हैं कि प्रसपा एक अलग रोल अदा करने वाली है चुनाव में, 24 चुनाव में। क्या मानते हैं प्रसपा की क्या तैयारी है, क्या भाजपा की तरफ जाएगी या कोई अन्य समीकरण बनाती नजर आएगी?
अभी प्रदेश अध्यक्ष का चुनाव हुआ, आदरणीय आदित्य यादव जी अध्यक्ष बनाए गए और चूंकि संगठन के माहिर नेता है आदरणीय शिवपाल सिंह यादव जी, सरकारें उन्होंने बनाई हैं, तमाम बार सरकारें चलाई हैं, जो है 2012 तक सरकारें जो है उनके द्वारा बनी, चार चार बार उत्तर प्रदेश में हुकूमत उन्होंने संभाली है, देखी है सरकारें उनके नेतृत्व में।
जी, जी जी
चूंकि समाजवादी पार्टी का जब गठन हुआ 1992 में, तब से आदरणीय शिवपाल सिंह यादव समाजवादी पार्टी को जो है, या समाजवादी विचारधारा को कह लीजिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा, खाद देने का काम, पानी देने का काम, उर्वरा देने का काम करते रहे और उसी का परिणाम रहा कि 4 बार सरकार उत्तर प्रदेश में बनी।
जी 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 जी
और सबसे बड़ी बात यह है कि 4 बार जब उत्तर प्रदेश में सरकार बनी तो 45 साल का राजनीतिक अनुभव इनको है और 25 साल तक सरकारें इन्होंने चलाई हैं और उत्तर प्रदेश जैसे विराट प्रदेश की सरकारें इन्होंने चलाई हैं।
जी जी जी
देखिए, दो बातें मैं यहाँ कहूंगा।
जी।
दल कोई भी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे बसपा हो, और चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी ही क्यों न हो, और चाहे हमारी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी क्यों न हो, जिस दल का संगठनात्मक ढांचा मजबूत रहेगा वो दल जो है प्रदेश में या देश में जन आकांक्षाओं को लेकर के मैदान में जब उतरेगी तब उसका जो है परिणाम उसके सामने आएगा।
जी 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 ठीक है
लेकिन बगैर संगठन के कोई ये कहे कि जनता के आंदोलन खड़े कर देंगे, धरना करेंगे, प्रदर्शन करेंगे, लोगों के बीच में जाएंगे और उसको हम वोटों में तरमीम कर देंगे, वोटों में बदलाव ला देंगे, तो हमें लगता है कि नाइंसाफी होगी, गलत बात होगी।
जी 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 जी
तो पहली चीज जो ध्यान देने वाली बात है, कोई भी दल क्यों ना हो, वो अपने संगठनात्मक ढांचे को कितना मजबूत कर ले रहा है। क्या उसके पास हर जिले में, हर ब्लॉक में, हर गांव स्तर तक उसके पास लोग हैं? क्या हर बूथ स्तर तक लोगों के पास, पार्टियों के पास लोग हैं? देखिए, भारतीय जनता पार्टी को हरा पाना अभी इतना आसान नहीं, उसके लिए कड़ी मेहनत करने की जरूरत होगी। केवल मिथ्या भाषण देने से काम चलने वाला नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की नीतियां, विचार, सिद्धांत जो है, देखिए उसके बैकबोन के तौर पर आरएसएस काम करती है।
जी
आरएसएस का एक लंबा ढांचा है, संगठनात्मक ढांचा है उसका।
जी जी
हमें लगता है कोई ऐसा घर नहीं होगा, गांव की तो बात छोड़िए, हर मोहल्ले में दो एक घर, चार घर मिल जाएंगे जो आरएसएस की विचारधारा से प्रभावित होंगे।
जी
उन्होंने लगातार लोगों के बीच में मेहनत किया और आरएसएस ने फील्डिंग करने का काम किया भारतीय जनता पार्टी के लिए। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी आरएसएस से ही चलती है और हम ये कहेंगे उसका पॉलिटिकल विंग्स है केवल भारतीय जनता पार्टी। तो भारतीय जनता पार्टी के लिए जो फील्डिंग आरएसएस करती है उसी का परिणाम जो होता है वो वोटों में तरमीम हो जाता है, वोटों में बदल जाता है।
दीक्षित जी से ज्यादा आप ही बता रहे।
ठीक है।
और अगर यह कला दूसरे दलों के अंदर नहीं आएगी, दूसरे दल के लोग अगर इस कला को नहीं सीखेंगे, तो हमें लगता है भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला कर पाना देश या प्रदेश।
प्रसपा इस कला को अपनाएगी नहीं अपनाएगी?
जी
बड़ी करीब है आजकल।
सत्यजीत भाई, प्रसपा इस कला को अपनाएगी नहीं अपनाएगी?
नहीं, प्रसपा देखिए, हमने पहले इस बात को कहा कि आदरणीय शिवपाल सिंह यादव संगठन के माहिर नेता हैं, संगठन को बनाना वो जानते हैं और संगठन के आधार पर उन्होंने 4 बार उत्तर प्रदेश में माननीय मुलायम सिंह यादव से मिलकर के, दोनों भाइयों ने मिलकर के 4 बार हुकूमत संभाली है।
जी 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 जी
4 बार उत्तर प्रदेश में हुकूमत लेकर के उन्होंने बताया है कि संगठन के आधार पर ही हुकूमतें चलाई बनाई जाती है, जनता के बीच में जाया जाता है।
जी जी।
तो जाहिर सी बात है, जो कला आदरणीय शिवपाल सिंह यादव ने 45 साल के जीवन में सीखा है, उसका उपयोग तो करेंगे ही करेंगे।
अधवारा जी, अधवारा जी जी, एक सवाल मेरा केवल ये है कि 2024 के चुनाव को लेकर भाजपा के साथ जाने की प्रयास कर रहे हैं कि खुद का संगठन मजबूत कर कर भाजपा के लिए चुनौती तैयार करेंगे, ये मैं सवाल कर रहा हूं।
जी गौरव जी, हमने पहले भी डिबेट पे इस बात को कहा है कि सरकार के हर मंशा का, जैसे सरकार के कोई भी कदम हो, सरकार के प्रत्येक कदम का विरोध करना उचित नहीं है।
जी।
सरकार जिन जगहों पर गलत कार्य कर रही है जनता के हित के लिए, जनता के मुद्दों को देख करके, तो
कहाँ कहाँ गलत कर रही है 2-3 बार, अरे कहाँ कहाँ गलत कर रही है तो बता दीजिए अतवारा साहब।
हाँ बता रहे उसको सुन ले, आप सुन ले पूरी बात।
जी जी
तो उस जगह पे सरकार का विरोध करना चाहिए।
ठीक है,
जैसे अगर आप जो है सरकार के हर मुद्दों का विरोध करेंगे तो जनता से विश्वास हट जाएगा आपका।
ठीक है
जहां पर जनता के हित नहीं हो रहे हैं वहां सरकार को घेरने का काम करना चाहिए।
जी, ठीक है
और देखिए, हमारी अपनी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी है, हम समाजवादी विचारधारा के लोग हैं और समाजवादी विचारधारा के लोग, मैं तो कहता हूँ कि जो भी समाजवादी विचारधारा के लोग हो एक मंच पे आए, सभी लोग साथ दें, कांग्रेस हो चाहे समाजवादी पार्टी हो, कोई भी हो।
जी जी।
हम तो बार बार कहते हैं कि जो हमारी विचारधारा से मेल खाते हैं वो हमारे साथ आए, हम सब एक मिल करके भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने का काम करेंगे।
जी। आपकी विचारधारा bjp से मेल खा रही है कि नहीं खा रही है?
नहीं देखिए, फिर वही बात आ गई कि तथाकथित और समाज, देखिए हम तो कहते हैं समाजवादी विचारधारा हमारी है, लेकिन तथाकथित समाजवाद की बात मैं नहीं करता हूँ।
जी।
हम समाजवाद की उस मूल विचारधारा की बात करते हैं जहां जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की जो विचारधारा है, उस मूल विचारधारा की बात मैं करता हूँ।
ठीक है जी, ठीक है, ठीक है,
मैं माननीय मुलायम सिंह यादव की विचारधारा की बात करता हूँ।
ठीक है, ठीक,
तो उन विचारधारा पे चल करके अगर समाज को देखा जाए, संभाला जाए, संवारा जाए, तो उत्तर प्रदेश की तकदीर तस्वीर दोनों बदल सकती है।
ठीक है सत्यवीर भाई, ठीक है भैया। मयंक यादव जी बहुत देर बाद जुड़े हमसे। मयंक भाई, पूरी बात सुनी आपने। समाजवादी पार्टी के लिए दीक्षित जी बोल रहे हैं कि कहीं नजर ही नहीं आ रही है, ट्वीट की राजनीति कर रहे हैं और इसलिए उनके सहयोगी दलों ने उनको छोड़ दिया है, एसी में बैठकर राजनीति कर रहे हैं। क्या मानते हैं 2024 के चुनाव में समाजवादी पार्टी कहाँ स्टैंड करेगी, bjp को चुनौती देती नजर आएगी?
देखिए, जो लोग नहीं देख पा रहे हैं कि समाजवादी पार्टी कहाँ है, अखिलेश यादव जी कहाँ हैं, उनको अपनी आंखों का इलाज किसी अच्छे अस्पताल में करवाना चाहिए और सरकारी अस्पताल में कतई ना जाएं।
जी।
सरकारी अस्पताल में कोई सुविधाएं नहीं है।
अच्छा।
और मैं दूसरी बातें बता दूं, अखिलेश यादव जी कल ही रमाकांत यादव जी से मिलने आजमगढ़ गए थे, उससे पहले वो ग्वालियर गए। समाजवादी पार्टी का सदस्यता अभियान बहुत जोरों शोरों से चल रहा है। और बाकी अभी एक पता नहीं कौन सी पार्टी के प्रवक्ता महोदय, तो मैं अभी तत्काल जुड़ा हूं, वो लंबे लंबे समाजवाद के भाषण दे रहे थे, लेकिन वो ये भी साथ में कह रहे थे कि भारतीय जनता, अच्छा जी, अतवारा जी को प्रणाम करता हूं।
अतवारा जी हैं, अतवारा जी प्रसपा से, अतवारा जी है प्रसपा से जी।
और वो जो डर के मारे कह रहे थे कि सरकार की सभी नीतियों का विरोध करना सही नहीं है, तो ये उनका डर है या वो भारतीय जनता पार्टी से उनकी पार्टी का गठबंधन होने वाला है, तो हो सकता है ये हो।
अच्छा।
और जो दूसरी बात है उठ रही थी कि समाजवादी पार्टी के साथी गठबंधन दल छोड़कर जा रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं, अपना दल हमारे साथ है, जयंत जी हमारे साथ हैं। अब जिसको थोड़ा ये लग रहा है कि हमको मंत्री पद मिल जाएगा वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ जा रहा है। जिसने भ्रष्टाचार किया है, जिसको लग रहा है कि हमारे यहाँ रेड पड़ जाएगी, वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ जा रहा है। हम समाजवादी सीना ठोक कर खड़े हैं, हमारे गठबंधन दल सीना ठोक कर खड़े हुए हैं और लड़ाई लड़ रहे हैं विपक्ष के लिए। और बाकी जो बात आती है कि विपक्ष का चेहरा कौन होगा, अभी इसमें समय है और समाजवादी पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है उत्तर प्रदेश में जो भारतीय जनता पार्टी को रोक सकती है।
जी
और हमारे गठबंधन दल, जो साथी गठबंधन दल है, वो भी ये जानते हैं कि समाजवादी पार्टी के साथ ही इनको रोका जा सकता है। बाकी बातें करने के लिए तो कुछ भी आप कर लीजिए कि हम समाजवादी विचारधारा के हैं, हम लोहिया जी को मानने वाले हैं, लेकिन हम भारतीय जनता पार्टी का विरोध नहीं करेंगे।
कैश कैमरा
अरे भाई, आप लोहिया जी को मानने वाले हैं तो आप गलत चीजों का विरोध करिए। अब ये लोग तो विरोध हो सकता है इस चीज का भी ना करें जो इनके एक हैदराबादी विधायक ने मोहम्मद साहब को गाली दे दी, इससे पहले नुपुर शर्मा ने गाली देकर पूरे देश में दंगे फैलवा दिए थे। ये लोग इसका विरोध नहीं करें क्योंकि ये लोग जातिवादी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने जिनको मुख्यमंत्री बनाया है वो हो सकता है कहीं जातिवाद मेल खाता हो, तो जातिवाद बड़ी गंदी चीज है।
जी
जी।
मयंक भाई, पर यहाँ पर जिस तरह से देशबंधु दीक्षित जी बोल रहे थे कि यहाँ पर कोई विपक्ष उनको चुनौती देता नजर नहीं आ रहा है, तो कहीं ना कहीं जो सक्रियता है वो कहीं ना कहीं कम नजर आ रही है, तभी उन्होंने इस तरह के बयान दिए हैं।
तो बाकी देशबंधु दीक्षित जी को थोड़ा सा अपडेट रहना चाहिए।
जी।
और खैर देशबंधु जी बहुत अच्छे वक्ता हैं और बोल दिया होगा आवेश में आकर, खुश होकर बोल दिया होगा।
जी चलिए चलिए चलिए,
बाकी चुनौती उनको भरपूर मिलेगी, मजबूत मिलेगी।
मुस्कुरा रहे हैं वो मयंक भाई, वो मुस्कुरा रहा है आपकी बात सुनकर।
जी जी जी, मुस्कुराएंगे मुस्कुराएंगे, गलतियों का एहसास जब होगा तो मुस्कुराना पड़ता ही है।
चलिए ठीक है ठीक है ठीक ठीक है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार पवन श्रीवास्तव जी जुड़े हुए हैं। पवन भाई, आपने पूरा घटनाक्रम देखा है और चुनाव देखा है, लंबा आपका अनुभव है पत्रकारिता का, 14 से लेके 17, 19 और 22 और अब 24 की लड़ाई सामने है। क्या मानते हैं कि विपक्ष की भूमिका कौन निभा पाएगा बेहतर तरीके से?
गौरव जी,
जी
एक कड़वी सच्चाई है, लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, ये जो कड़वी सच्चाई है कि लड़ाई लड़ेंगे, एक दूसरे को हराएंगे, जिताएंगे, कहाँ से जीतते हैं।
जी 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 जी
बाकी भारतीय जनता पार्टी की कूटनीति, चाणक्य नीति के तहत एक खेल खेला जा रहा है, बहुत बढ़िया, जहां तक हम समझ पा रहे हैं।
जी जी जी
उसके तहत एक तो महागठबंधन की तैयारी है, उस महागठबंधन में छोटे छोटे दल जिनकी विचारधाराएं बहुत लंबी लंबी होती हैं, बड़ी बड़ी होती हैं, बहुत बहुत बातें की जाती है विचारधारा की, वो विचारधाराएं सिक्योरिटी व्यवस्थाएं के ऊपर आ जाती हैं, चाहे फिर कांग्रेस ले चाहे भाजपा ले, XYZ सभी हैं, वो विचारधारा उनका वही है कि सुविधाएं मिले।
जी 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 जी
अभी कुछ दिन पहले राजभर जी को सुरक्षा मिली है, ये हम आप सब भली भली जानते हैं।
जी जी बिल्कुल।
शिवपाल जी का अभी तक मिल नहीं पाया है, उनकी भी सुविधाएं मिलेंगी, उनकी भी विचारधाराएं हैं।
जी जी
हम किसी की राजनीति की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप लोकसभा चुनाव लड़ने की बात कर रहे हैं तो चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे हमारी शिवपाल जी की पार्टी हो, या फिर मयंक जी की पार्टी हो, समाजवादी पार्टी।
जी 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 हम्म हम्म
समाजवादी पार्टी अब जो है, जब 6 महीने साल भर चुनाव को रह गए हैं, तब ये तैयारियां करना शुरू किए हैं, सदस्यता अभियान शुरू किए हैं।
जी जी
सदस्यता अभियान जिसका ये विरोध कर रहे थे, मोबाइल से होने वाला, चुटकी लेते थे कि मोबाइल में तो ऐसे हो जाता है, कंप्यूटराइज कर दीजिए, वो रैंडम लग जाता है।
हम्म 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 हम्म
अब रैंडम तो यहाँ भी लगेगा, ये आपत्ति होगी आप लोग बताएंगे, हम सभी पार्टियों की कोशिश करेंगे कि बातें रखें।
हम्म जी बिल्कुल। जी
तो जो 24 में चुनाव आ रहे हैं लोकसभा की, जो मेरे नजर में है वो भाजपा और कांग्रेस, इन्हीं दो पे होना है।
जी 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 जी
अब कांग्रेस को भ्रमित कैसे किया जाए, ये कार्य भारतीय जनता पार्टी का है।
हम्म जी
कैसे अलग अलग करें, एक महागठबंधन तैयार ही होना है, उसमें सारे ना तो शिवपाल जी की पार्टी, मुझे लग रहा है कि भाजपा उनको साथ लेगी, या बहुत सारी पार्टियां हैं, वो सब एक होकर के चुनाव लड़ेंगे।
जी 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 जी
दूसरी तरफ जिसे सपा के जो वोट्स हैं उनको भी डिस्टर्ब किया जाए और कांग्रेस को भी डिस्टर्ब करना, मेन तो खतरनाक इन लोगों के लिए, bjp के लिए कांग्रेस ही है।
जी जी कांग्रेस है क्या बात।
ये सच्चाई है, सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता है।
जी जी
बाकी सब जो विचारधाराएं हैं लाभ वाले, उन लाभ के लिए लड़ रहे हैं।
जी जी
किसी पार्टी की कोई विचारधारा नहीं है।
हम्म
अगर विचारधारा कोई पार्टी का है तो वो भारतीय जनता पार्टी का है।
जी
इस कड़वी से जैसे संगठन की बात करें तो संगठन में जो जमीनी स्तर पे काम कर रहे हैं, जमीनी स्तर पे मजबूती है, जमीनी स्तर पे काम कर रहे हैं, कार्यकर्ताओं की बात कर रहे हैं, वो भारतीय जनता पार्टी लोगों को सीखना चाहिए, समझना चाहिए।
जी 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 हम्म
जमीन स्तर पे आए, चाहे अखिलेश जी हों, अखिलेश जी अब इधर एक महीने से हम देख रहे हैं, डेली उनका दूसरे दिन तीसरे दिन कहीं ना कहीं जनपद का टूर बना रहता, मेहनत कर रहे हैं, 14 घंटे 16 घंटे हम उनको देख रहे हैं इधर मेहनत कर रहे हैं।
हम्म जी जी
लेकिन ये मेहनत आप एक साल 6 महीने में तो करने से नहीं होगा कि एक साल 6 महीने आप करेंगे अब टीम तैयार हो जाएगी।
जी जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
टीम तैयार करने के लिए आपको 4 साल 6 साल लगते हैं।
जी
अब कांग्रेस मेन भूमिका में है, भारतीय जनता पार्टी को अगर कोई टक्कर देने के मूड में है कांग्रेस है, लेकिन bjp हमें लग रहा है कि वो बढ़िया सरकारें जो चल रही है, बेरोजगारी पे ना तो कांग्रेस सड़क पे उतारे दे रही है।
जी
भाई जो bjp के 2-3 माइनस पॉइंट अगर आप कहेंगे, जैसे बेरोजगारी ये एक नंबर में, महंगाई, अब महंगाई है तो रुकेगी नहीं, महंगाई तो बढ़ेगी, लेकिन विरोधी दल नेताओं का कर्तव्य होना चाहिए कि उसको लेकर के आप सड़क पे हमला बोलिए।
जी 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 बिल्कुल जी बिल्कुल जी
तो ना कांग्रेस सड़क पे दिखाई दे रही है, सपा की तो बात ही अलग है, वो नहीं दिखाई दे रही है, बाकी तो सब बड़े बड़े विचारधारा वाली पार्टियां हैं, उनका जिक्र करना उचित नहीं है।
जी जी तो जी जी
लेकिन ये निचोड़ यही है कि भाजपा और कांग्रेस यही दोनों चुनाव बढ़िया लड़ेंगे और अंततः क्या होता है तो समय बताएगा।
जी जी जी
महागठबंधन की तैयारी होगी, कौन कौन पार्टी आती है, उसमें क्या करते हैं, किस विचारधारा को लेकर आते हैं, ये सब समय बताएगा गौरव जी।
जी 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 ठीक ठीक है। दीक्षित भाई, दीक्षित जी, आपने आवाज़ सुनी पवन जी की?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
आपके लिए चुनौती उन्होंने बताया है कि हमारी पार्टी सपा से नहीं मिलनी है, कांग्रेस से मिलनी है। विनोद भाई आपके लिए चुनौती पेश करेंगे, जो कि शुरुआत में आपसे चर्चा भी हो रही थी। तो क्या मानते हैं कि आम आदमी पार्टी और सपा उत्तर प्रदेश में आपको चुनौती नहीं देगी, कांग्रेस चुनौती नजर मिलेगी, जिसको आप बोल रहे थे कि वो केवल इतिहास की पार्टी है?
नहीं देखिए, ऐसा पवन जी ने कुछ बातें कही, उससे मैं सहमत हूँ और कुछ बातों को मैं उसमें जोड़ना चाहूँगा। देखिए, आपने देखा समाजवादी पार्टी का इतिहास उठा के देख लीजिए।
जी जी
अभी मयंक भाई बोल रहे थे, असफल प्रयोगों की सारी प्रयोगशाला इन्होंने कर डाली।
जी अच्छा
बुआ से भी इन्होंने बबुआ बउआ का गठबंधन हो गया, दो राजकुमारों की जोड़ी भी आई, उसके बाद सारे जयंत जी का नाम इन्होंने लिया, उसके बाद जो सुभाषपा की आई, अभी जो है हाल ही के चुनाव में उसका क्या हश्र हुआ।
जी
देखिए, जिसकी कथनी और करनी में अंतर होगा। अब जनता भी देखिए लोकतंत्र में बड़ी समझदार हो गई है। मैं कांग्रेस की बात करूं या आम आदमी पार्टी की बात करूं या समाजवादी पार्टी की बात करूं, या इन्होंने कहा कांग्रेस टक्कर देती होती है।
जी
देखिए, पवन जी ने जिस परिप्रेक्ष्य में कहा, आपने देखा होगा संपूर्ण भारतवर्ष में अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी ही एकमात्र पार्टी है जो कांग्रेस की पार्टी को हर जगह हरा सकती थी।
जी जी
और आज हमने अपनी नीतियों की, और जो आपने कहा करोड़ों करोड़ों कार्यकर्ता हमारा हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी का हो चाहे राष्ट्रीय स्वयंसेवक का, वो अपनी जिम्मेदारी पर, हमारा एक एक कार्यकर्ता एक एक सिपाही की भांति अपनी जिम्मेदारी को समझता है और हम जनता के जुड़े हुए मुद्दों को लेकर ही जनता के बीच जाते हैं।
जी जी ठीक है जी जी
और गौरव जी, मैं आपके चैनल पे विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि 2024 में भी देखिएगा, हम जनता का आशीर्वाद हमें मिलेगा, हम एक ऐतिहासिक परिणाम लिखेंगे। और फिर मैं आज आप इस बैठक आप इस मेरी बात को रिकॉर्ड कर लीजिए, फिर मैं चैनल पे बैठूंगा 2024 पे और ये रिकॉर्डिंग आप दिखाइएगा।
तो कांग्रेस जी जी हाँ जी
देखिए, जो जनता ही जो है लोकतंत्र में सबसे बड़ा निर्णय देती है और जनता हमेशा हमारे साथ जुड़ी है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
पिछले 8 वर्षों में अनेकों चुनाव में हम ये नहीं मानते हैं कुछ गलतियां भारतीय जनता पार्टी से हुई होंगी, लेकिन जनता के दुख दर्द के साथ हम रहे, चाहे कोरोना जैसी महामारी रही।
जी। हम्म। जी। जी।
और जो पवन जी ने मुद्दा उठाया, हमने किसी भी समस्या से मुख नहीं मोड़ा।
जी। जी।
आप ये बताइए, यही विपक्षी दल हैं, रोज हमसे पूछते थे कि मंदिर वही बनाएंगे, डेट नहीं बनाएंगे।
हाँ। हाँ। जी।
आज अयोध्या में भव्य राम मंदिर बन रहा है।
जी।
55-55 60 वर्ष हो गए, धारा 370 नहीं खत्म हुई।
हाँ।
आज देखिए हमारे यशस्वी गृह मंत्री और यशस्वी प्रधानमंत्री के नेतृत्व में धारा 370 का समापन हुआ।
अरे वो तो वो ठीक है, वो ठीक है।
जम्मू कश्मीर में बड़ा शांतिवृद्ध जीवन।
ये बताइए, ये आम आदमी पार्टी कांग्रेस सपा चुनौती है कि नहीं है आपके लिए, बताइए।
नहीं, देखिए गौरव जी, हमारे लिए कोई विपक्ष कोई चुनौती है ही नहीं।
अच्छा, कोई नहीं है।
अब तो हम जनता से सीधे जुड़े हुए हैं। विपक्ष देखिए, विपक्ष को जनता जनार्दन समझ ली, ये लोगों ने असफल प्रयोगों की और प्रयोगशाला कर लिए हैं।
हाँ।
और गौरव सर, एक असफल प्रयोगों को करने के लिए और इनको स्वेच्छा है भाई।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा सबकी अपनी रीति नीति है, कोई आंदोलन करे, पदयात्रा करे, भारतीय जनता पार्टी अपना काम करती रहती है और भारतीय जनता पार्टी जनता के जुड़े हितों से हमेशा जुड़ी रही है और जुड़ी रहेगी।
जी। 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 तो आम आदमी पार्टी की पदयात्रा से कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा से कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है?
नहीं गौरव जी, हमने बोला ना, ये विपक्ष की हताशा निराशा कुंठा है।
जी।
समय समय पे ये छद्म चीजें करके क्या वो केवल जनता जनार्दन या पेपरों में अपना अटेंशन चाहते हैं, बाकी जनता जनार्दन से जुड़े हुए मुद्दों का इनका कोई सरोकार ही नहीं।
अच्छा।
आप बता दीजिए, आप कभी भी सड़क या संसद तक इनको कहीं देखते हैं, जनता के किसी मुद्दे को उठाते हुए देखते हो, टीवी चैनल पे आकर कह देना और जनता के साथ जुड़कर उसकी समस्याओं को निदान कर देना दो अलग बातें हैं।
हाँ। जी। जी। इमरान भाई कुछ बोलना चाह रहे हैं। जी। चलिए इमरान भाई जवाब दीजिए।
देखिए, जिस तरीके से दीक्षित जी बात कर रहे हैं, बड़ी शालीनता से बातें रख रहे हैं, लेकिन उनकी इस शालीन आवाज़ में भी अहंकार की गूंज दिख रही है और बिल्कुल होना भी लाजमी है, क्योंकि अभी तक इनको विपक्ष, जिस तरह से विपक्ष को आवाज़ उठाना चाहिए और जिस तरह से विपक्ष को नकेल करनी चाहिए, ऐसा विपक्ष दिखा नहीं इनको।
जी। जी। जी।
अभी पवन भाई भी बात कर रहे थे कांग्रेस पार्टी के बारे में, उस कांग्रेस पार्टी के बारे में जो अब बूढ़ी हो गई है, बीमार हो गई है, जर्जर हो गई है, कमज़ोर हो गई है, लाचार हो गई है, बेबस हो गई है।
जी। जी।
मतलब कांग्रेस का मामला यह है कि अगर जनता इन्हें धोखे से जिता भी दे तब भी अपने विधायक नहीं बचा पाते, अपने नेता नहीं बचा पाते।
हम्म।
इन्होंने तो अपने नेताओं की और विधायकों की मंडी सजा के रखी है, रेट लगाई है और भारतीय जनता पार्टी वाले खरीद के लेके जाते हैं।
हम्म। हम्म।
चाहे वो अरुणाचल की बात कर लें, मणिपुर की बात कर लें, उत्तराखंड की बात कर लें, मध्य प्रदेश की बात कर लें, महाराष्ट्र की बात कर लें, ऐसे आप चले जाइए तो गिनते राज्य दर राज्य गिनते जाएंगे, आप देखेंगे कांग्रेस, गोवा की बात कर लें, कांग्रेस को अगर जनता ने थोड़ा बहुत जनादेश दिया भी तो कांग्रेस उसको भी सुरक्षित नहीं कर पाई।
जी। जी। जी।
एक मंडी सजाई, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने आके वहां से अपने मन के विधायक खरीदे, अपने मन के नेता खरीदे और लेकर भारतीय जनता पार्टी में शामिल कर लिया।
जी। जी।
तो कुल मिलाकर इतनी कमजोर कांग्रेस पार्टी हो गई, उस पार्टी का जिक्र कर रहे हैं कि वो मुकाबला करेगी। आज अगर पूरे देश के अंदर ये बात स्पष्ट दिख रही है कि रणनीतिक तौर पर अगर कोई भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने का काम कर रहा है, भारतीय जनता पार्टी को उसी के शब्दों में, उसी के लहजे में अगर कोई जवाब देने का काम कर रहा है, तो वो इकलौती पार्टी आम आदमी पार्टी है, इकलौता नेता अरविंद केजरीवाल है जो नरेंद्र मोदी जी के सामने एक चेहरे के तौर पर, एक बड़े राजनीतिक कद के तौर पर राष्ट्रीय पटल पर अब अपने आप को विकसित कर चुका है।
हम्म हम्म जी
जिन मुद्दों पर भारतीय जनता पार्टी राजनीति करती आई है, जनता का उन मुद्दों से कोई लेना देना नहीं रहा, लेकिन उन मुद्दों पर काउंटर करने के लिए विपक्षी पार्टियों के पास न तो मुद्दे होते थे, न दमखम होता था।
जी ठीक है जी
आज आम आदमी पार्टी का जो स्वास्थ्य का मॉडल है, मोहल्ला क्लिनिक का मॉडल है, शिक्षा का मॉडल है, उसका कोई जवाब किसी पार्टी के पास नहीं है, यहां तक कि मोदी जी के पास भी नहीं है, जिसकी वजह से वो घबरा रहे हैं और वो बौखलाहट साफ साफ देखी जा रही है।
जी ठीक है ठीक ठीक है जी
आप देखिए, अगर आम आदमी पार्टी के नेताओं की बात करें, हमारे 40 विधायकों को गिरफ्तार किया गया पिछले 8 साल के अंदर और एक भी विधायक को नहीं अंदर रख पाए।
जी जी
यही मनीष सिसोदिया जिनके यहां सीबीआई रोज चक्कर लगा रही है, 5 साल पहले भी सीबीआई चक्कर लगाती थी, आज तक कोई मामला सिद्ध नहीं कर पाई, किसी मामले में दोषी नहीं बना पाई। यही सत्येंद्र जैन जिनको जबरिया जेल के अंदर बंद करके रखा है बिना किसी आरोप के, इनके यहां भी सर्विसेज के मामले में सीबीआई ने केस उठाया था और वहां पे क्लोजर रिपोर्ट फाइल की, भाई कुछ नहीं मिला।
जी
हमारे मुख्यमंत्री के दफ्तर पर सीबीआई ने छापा डाला। तो कुल मिलाकर हमारे मंत्रियों को, हमारे मुख्यमंत्री को, हमारे नेताओं को, हमारे विधायकों को हर तरीके से प्रताड़ित करके देख लिया, खरीदने की कोशिश करके देख लिया, दंड देने की कोशिश करके देख लिया, परेशान करके देख लिया, प्रताड़ित करके देख लिया।
जी ठीक है मैम भाई।
हाँ, आम आदमी पार्टी आज सीना तान के भारतीय जनता पार्टी के हर उत्पीड़न का जवाब दे रही है, हर अहंकार का जवाब दे रही है।
तो आप कांग्रेस को कमजोर पार्टी क्यों बोल रहे हैं? आप कांग्रेस को कमजोर पार्टी क्यों बोल रहे हैं भाई?
मैंने बताया तो कांग्रेस पार्टी कहां मुकाबला कर पा रही है? अगर जनता इनको कहीं जिता भी दे रही है तो अपने विधायक नहीं बचा पा रहे हैं, अपने नेता नहीं बचा पा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के लोग उनको भी खरीद ले रहे हैं।
जी जवाब लेते, जवाब लेते, जवाब लेते, जवाब लेते। वरुण भाई क्या जवाब देंगे भाई?
देखिए, 2000 आगामी लोकसभा के चुनाव की जो भूमिका है उसको निर्णायक जनता की लड़ाई ना बन पाए, इसमें आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी पूरक हैं एक दूसरे के।
जी जी हाँ अच्छा
कांग्रेस पार्टी वैचारिक स्तर से, आपको समझना पड़ेगा इनके माइंड गेम का खेल, वैचारिक स्तर पे, संवैधानिक स्तर पे, सैद्धांतिक स्तर पर, संसद हो संसद के बाहर हो, जो भी जन सरोकार के, स्वास्थ्य के, बेरोजगारी के, जनता को सीधे एड्रेस करने वाले मुद्दे, लगातार देश साक्षी रहा है।
जी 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 जी
आप जैसे जिम्मेदार चैनल और निष्पक्ष पत्रकार साक्षी रहे हैं कि इस प्रकार जो भी सीमित साधन संसाधन हो, हमने उनकी आवाज बनने का, लोकतंत्र को जिंदा रखने का, लोकस्वर बनने की अपनी भूमिका अदा करने का काम किया।
जी जी जी
अब यहाँ पावर गेम की राजनीति चल रही, इस खेल को समझना पड़ेगा। बहुत अनुभवी है, देखिए डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं, इनको भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी स्वभाव में एक जैसे हैं। अभी व्यक्तिगत इन्होंने इतनी लंबी यात्रा भारत निर्माण स्वतंत्रता संग्राम से लेके, ऐसे लोग मतलब इनको नैतिक बल कहाँ से आता है, लॉजिक कहाँ से आता है, ऐसे बोल देते हैं। 10 मीटर रेस दौड़ी नहीं, यहाँ हम कितने मैराथन कर चुके हैं जनता के आशीर्वाद से। आगे अगर कुछ चूक हुई आगे तैयार है, लेकिन जैसा नेता वैसी पार्टी वैसी संस्कृति। खैर देखिए, व्यक्तिगत आक्षेप की बात नहीं, लगातार इस ये लड़ाई को भ्रामक बनाने का काम किया। और ये पार्टी तो शुरू से आपने देखा, इसके जन्म से लेके भारतीय जनता पार्टी के द्वारा पोषित फंडेड पार्टी है ये। और ये केवल कांग्रेस जनता की पार्टी है, लोगों की पार्टी है, गरीबों की पार्टी है, उसकी आवाज को स्वर न बनने का काम, इन लोगों की खुली लूट की बंदरबांट बढ़ती रहे आपस में, कांग्रेस पार्टी को कम दिखा के ये दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करने का काम करते हैं।
जी जी
ये पूरी तरीके से सिद्ध बी टीम है।
जी जी जी
और ये धीरे धीरे, मैं अभी कुछ कहना जल्दबाजी होगी, जनता के सामने सब आ जाएगा, लेकिन जनता ने मन बनाया है कांग्रेस।
जी मैडम जी
और ये बहुत क्लियर कट संदेश है, भारत की जनता ने सारे प्रयोग, अब हमारे साथी दीक्षित जी कह रहे थे इतने अनुभवी हैं, इनके बाल झड़ गए, अब राजनीतिक असफल प्रयोग को कोट कर रहे हैं।
जी जी हाँ जी
अब इनके कितने राजनीतिक, एनडीए का कोई साथी इनका है प्रमुख, ये इनके प्रयोग सफल हैं कि असफल हैं? मतलब आप अगर सत्ता में आ गए तो फिर आप किसी को कुछ समझेंगे ही नहीं, और दूसरे पार्टी को यह भी अधिकार नहीं
नहीं देखिए नहीं, देखिए ऐसा है, नहीं
जी जी
देंगे कि समान विचारधारा के लोग आके निर्णायक लड़ाई आपसे लड़ें।
आप नहीं भारतीय जनता पार्टी के पक्ष की बात ना करिए, आज आप अपनी पार्टी के पक्ष की बात करिए।
मतलब कुछ बोलने के पहले कुछ सोचा तो करिए भाई मेरे।
आप नहीं, आप ये देखिए 8 साल, देखिए मेरे बाल हैं नहीं हैं वो तो प्रकृति का एक then होता है, जो चीज आई है वो चीज नहीं देखिए नहीं, ये सत्ता का अहंकार नहीं,
नहीं मतलब सत्ता का अहंकार, सत्ता का दम्भ इतना होगा, आपका इंडिया शाइनिंग भी ऐसे चल रहा था।
जी
आप लोग क्या बोलते हैं, ना इतिहास ना भूगोल ना कोई विचारधारा ना कोई सिद्धांत,
नहीं आप हमारा इंडिया शाइनिंग चल रहा था। देखिए आप अपनी
जी
आ जाते हैं।
विचारधारा की बात बताइए, अनेकों चुनाव में आज यह बताइए आपके युवा
जी जी जी
नहीं, आपका इंडिया शाइनिंग भी ऐसे ही माहौल बना था, तब आपको किसने हराने का काम किया था?
राजकुमार जो है, आप एक नहीं, एक कांग्रेस पार्टी अपना एक नहीं, एक
आप हमारे लिए अच्छा है, आप
जी
अध्यक्ष तक नहीं चुन पाई।
सारे लोग कमतर आके रहिए, आप जनता को अनदेखा करते रहिए, जनता की उपेक्षा करते रहिए, अपने झूठ और फरेब की दुकान चलाते रहिए, अपनी बी टीम को सशक्त करते रहिए, उन पर कोई कार्रवाई मत करिए, लेकिन कांग्रेस पार्टी देशवासियों के साथ खड़ी रहेगी, आपका पर्दाफाश करेगी, आपके सहयोगियों को बेनकाब करने का काम करेगी।
आप बताइए, नहीं आप यह बात नहीं, आप यह बताइए, जनता नहीं, जनता से नहीं, अरे जनता से जुड़े मुद्दे से ही हम जुड़े हुए हैं। जनता बार बार हर नहीं, जनता बार बार, जनता हर प्रदेश में, जनता हर प्रदेश कार्यक्रम में आप जिता के हमें बार बार दे रही है, बार बार उसे आशीर्वाद मिल रहा है।
ए बी टीम नहीं चलेगी, देश चलेगा तो जनता के आशीर्वाद से। आप हमको इतिहास भूगोल समझाएंगे, एक कांग्रेसी को समझाएंगे जब इसका इतिहास है ना भूगोल है ना जन लोकपाल है।
आप जनता जनार्दन की बात करते हैं, जनता जनार्दन से कहाँ जुड़े हुए हैं? नहीं, ये देखिए, ये कोई बात नहीं होती है। जनता जनार्दन बार बार हमारे आपको आशीर्वाद दे रही है, हम बार बार अपने कार्यक्रमों के द्वारा जानते हैं।
भ्रष्टता के आखंट में डूबे हुए लोग हैं ये। जनता को हम ऐसे नहीं छोड़ सकते।
आप किसी भी प्रदेश में जाइए, आप चुनाव में अपने कार्यक्रम लेके जाते हैं।
ये कूटनीति है आपकी, ये फ्रॉड है आपका, ये राजनीतिक ठग है आपका।
हर चुनाव में कांग्रेस जो है बुरी तरह हार जाती है,
आप लोग विचारहीन लोग
जी
उसके बाद आप हार की
हैं, कोई विचारधारा
जी
समीक्षा करते रहते हैं।
नहीं है, सुविधा की राजनीति करते हैं।
आप यह बताइए कि पिछले 8 से 8 वर्षों में कांग्रेस कितने चुनाव हारी है, और यह चुनाव हारने का यानी ये चुनाव हारने का क्या कारण रहा है?
चले कांग्रेस को बताने, एक दो सरकार बना लिए कांग्रेस को विचारधारा पे ज्ञान देंगे, का ज्ञान देंगे। अरे
आप इस चीज को स्वीकार नहीं कर रहे हैं। देखिए, हार स्वीकार करनी चाहिए, उसकी समीक्षा कर देनी चाहिए कि कांग्रेस, देखिए कांग्रेस अब समाप्ति की ओर
हाँ
जल्दी बात पूरी करिए, जल्दी बात
बढ़ रही है।
ठीक है, अच्छा है,
पूरी करिए।
कांग्रेस का कोई अर्थ नहीं है।
अच्छा है, आप अमर हैं,
जी
और आप बताएं, जो अपना एक
आप अमर हैं, आपके समान विचारधारा वाले लोग अमर हैं।
जी
अध्यक्ष नहीं चुन पाई, आप बता दीजिए
बहुत बढ़िया।
जी चलिए
वो कहाँ से आई है? अनेकों अनेकों 2 दर्जन से ज्यादा प्रमुख चुनाव हार चुके हैं, उसके बाद भी आप कह रहे हैं ये हमारा
जी
अरे जिस पार्टी का हार से जन्म हुआ, महाहारी पार्टी ऐसी बात करती है,
अहंकार है। ये हमारा अहंकार नहीं है, ये हमारे कर्म हैं कि हम जनता से
जी
क्या सत्ता का अहंकार।
जुड़े हुए मुद्दे को लेकर हर बार हर प्रदेश में जाते हैं और अपने कार्यक्रमों द्वारा, अपनी नीतियों द्वारा
चलिए ठीक ठीक है टीचर जी, ठीक है ठीक है। इमरान भाई बहुत देर से कुछ कहना
लोकतंत्र की
हम
चाह रहे हैं।
मूल भावना को, जनता के पार्टिसिपेशन को,
जनता से वोट मांगते हैं और जनता बार बार हमें आशीर्वाद
ठीक है
जनता के मताधिकार को हम अनदेखा नहीं कर सकते।
देती है। ये हमारा अहंकार नहीं है, ये हमारा
दीक्षित जी
आप जितना अपमानित करना है कांग्रेस को कर लीजिए, जितना आरोपित करना है कांग्रेस को कर
विश्वास है कि हम सबके साथ, सबके विश्वास और सबका
जी
लीजिए, जितना आपको हमको अंडर एस्टिमेट
साथ लेकर चलते रहते हैं। कांग्रेस कहीं नहीं
ठीक है
करना है कर लीजिए,
नजर आ जाती है
जी,
लेकिन हम जनता हमारे लिए सर्वोपरि है,
और कांग्रेस केवल चुनाव में आती है और
बारी बारी
उसके मुद्दे हमारे लिए प्राथमिक
इवेंट मैनेजमेंट की तरह
ठीक है ठीक है
है, हम उनके साथ
नेता लोग है कमरे में
ठीक है
खिलवाड़ किसी कीमत
बैठे रहते हैं और
ठीक है
पर नहीं करने दी
एक इवेंट मैनेजमेंट
ठीक है दीक्षित जी, ठीक है
जाती।
बनाकर आते हैं
ठीक है देशबंधु
ये छूट
और
भाई,
आपको नहीं दी जा सकती है
हारने के बाद जो है।
चलिए ठीक,
परोक्ष अपरोक्ष रूप से, सीधे या बी टीम के माध्यम के द्वारा ये खेल का पर्दाफाश करने का काम आपका होगा।
चलिए चलिए जवाब लेते हैं। इमरान भाई, इमरान भाई बहुत देर से जवाब देने के लिए बैठे हुए हैं।
देखिए, अभी मित्र हमारे बी टीम और ए टीम का खेल कर रहे थे, कम से कम टीम तो है। आप बी टीम कहें, सी टीम कहें, डी टीम कहें, जेड टीम
हाँ मान लिया, सही बात है।
हाँ
कहें, लेकिन टीम है। और जो जहां टीम ही नहीं बची है, ना नेता बचे हैं, ना कार्यकर्ता बचे हैं, ना विधायक बच रहे हैं, ना एमपीज बच रहे हैं, तो कम से कम कांग्रेस पार्टी बूढ़ी हो गई है, इतना तो मानना चाहिए। उम्र आप खुद ही कह रहे हो 125 साल है, कितना बता रहे हो, तो उतना तो उम्र बुढ़ापा आ ही जाता है। इसको स्वीकार करने में कोई दिक्कत नहीं कि कांग्रेस पार्टी बूढ़ी हो गई है।
जी
अब मैं बात करें कांग्रेस पार्टी आवाज क्यों नहीं उठा पाती, ये समझिए।
हाँ
जैसे अभी देश के अंदर अगर सबसे बड़ा कोई भ्रष्टाचार हुआ है तो वो 10 लाख करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ है।
हाँ हम्म
ये 10 लाख करोड़ का भ्रष्टाचार क्या है? मोदी जी ने अपने बेईमान पूंजीपति मित्रों का 10 लाख करोड़ रुपए जो है वो वेव ऑफ कर दिया। गरीब मजदूर किसान का जो पैसा बैंकों में जमा था वो इनके बेईमान पूंजीपति मित्र जो है वो लूट कर लेकर भाग गए और उसको माफ कर दिया।
हम्म हम्म
5 लाख करोड़ का जो है इन्होंने 5,000 करोड़ का कारपोरेट टैक्स माफ कर दिया। कारपोरेट टैक्स जो 30% से 22% कर दिया इन्होंने, जो पहले 30% हुआ करता था उसको 22% कर दिया। ये सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है जिसकी वजह से आज महंगाई बढ़ रही है, बेरोजगारी बढ़ रही है, युवाओं को नौकरियां देने के लिए पैसा नहीं है, तनख्वाह देने के लिए पैसा नहीं है, लेकिन अपने बेईमान पूंजीपति मित्रों पर लुटाने के लिए अथाह पैसा इनके पास आ जाता है, क्योंकि ये आम आदमी की जेब से लूट कर उस पैसे की भरपाई कर रहे हैं।
ठीक है ठीक है जी जी जी
कांग्रेस पार्टी इस पर आवाज नहीं उठा सकती, क्योंकि जब कांग्रेस पार्टी इस पर आवाज उठाएगी तो इन भारतीय जनता पार्टी के लोग कहेंगे भाई वो कर्ज दिया किसने था।
अच्छा
यही काम चूंकि ये भी पहले करते आए हैं पूंजीपति लोगों के साथ, इनका बड़ा गजब का याराना इनका भी रहा है, तो ये कैसे उस पर सवाल उठा लेंगे?
अच्छा ठीक है
अगर कोई सवाल उठा सकता है पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी दमदारी के साथ, तो वही उठा सकता है जिसका इस तरह की राजनीति से कोई लेना देना ना हो।
जी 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 ठीक
पूंजीपतियों के साथ हमारी कोई यारी नहीं है।
जी
हमारा तो साफ चलता है कि हम 200 यूनिट बिजली फ्री देते हैं, 200 यूनिट बिजली फ्री कौन लेगा? जो गरीब होगा, जो मजदूर होगा, वो 200 यूनिट बिजली फ्री लेगा।
ठीक है
बस यात्राएं कौन सी महिलाएं फ्री लेंगी?
जी,
जो निचले तबके की होंगी, जो आर्थिक रूप से कमजोर होंगी, वो बस यात्राएं फ्री लेंगी।
ठीक है, ठीक,
फ्री में हमारी तीर्थ यात्रा करने कौन जाएगा? कौन बुजुर्ग जाएगा?
ठीक, ठीक,
जो फाइनेंशियली वीक होगा वो जाएगा। तो हमने जनता के साथ जिस तरह का रिश्ता बनाया है 70 साल में नहीं बना पाए।
ठीक है,
और इन्हीं की नाकामी थी कि आम आदमी पार्टी वजूद में आई, इन्हीं की नाकामी है कि दिल्ली में 3 बार जीते, फिर पंजाब में प्रचंड बहुमत की सरकार बनाई, इन्हीं की नाकामी है कि हम गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए खड़े हो गए, इन्हीं की नाकामी है कि हिमाचल प्रदेश में हमको स्थान मिल गया, इन्हीं की नाकामी है कि जिस तरीके से दिल्ली में, पंजाब में, गुजरात में, हरियाणा में, हिमाचल प्रदेश में आम आदमी पार्टी आज भारतीय जनता पार्टी का सीधे सीधे मुकाबला करने की पोजीशन में आई है।
ठीक जी, जी जी जी,
इसी तरीके से 2024 में आम आदमी पार्टी ही वो पार्टी होगी जो भारतीय जनता पार्टी को टक्कर देने का काम करेगी।
चलिए जी, चलिए चलिए ब्रह्म भाई जवाब आने से पहले मयंक पूछे। मयंक भाई, आवाज आ रही है आपको मेरी?
जी
पूरी आवाज सुनी आपने, पूरी बातें सुनी? देशबंधु दीक्षित ने कहा है कि हमारी पार्टी कांग्रेस सपा कोई चुनौती नहीं है, और पवन जी का कहना है कि कांग्रेस पार्टी ही 2024 चुनाव में भाजपा को टक्कर देती नजर आएगी।
हाँ सर।
सपा कहाँ स्टैंड करती है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जहां बात आती है वो तो फिलहाल अहंकार में जी रहे हैं और अहंकार होना लाजमी है, लेकिन ये अहंकार लगातार बढ़ता जा रहा है और इसके बड़े प्रमाण हैं।
जी जी
केंद्र सरकार के एक मंत्री वो किसान नेता को कह रहे हैं वो दो कौड़ी का आदमी है, ये भाषा है केंद्रीय मंत्री की।
जी
इनका एक विधायक मोहम्मद साहब के बारे में अपशब्द बोलता है, उसके बाद उसको पार्टी से निकाला जाता है। एक महिला प्रवक्ता थी, उन्होंने गाली बकी, उनको जब
नहीं, देखिए यही चीज होती है मयंक जी,
जी
दंगे हो
यही मैं कहता हूँ, आप
जी
गए तब उनको पार्टी से निकाला गया।
जो है भाषावाद, क्षेत्रवाद,
जी
ये तो भारतीय जनता पार्टी की बात हो
जातिवाद के अलावा
जी
गई। बात आती है कांग्रेस।
आपके पास कोई मुद्दा ही नहीं है।
जी
आप हर मुद्दे को केवल तीर की तरह घुमा के
देखिए, कांग्रेस के बारे में अभी सभी लोगों ने बताया
जी
केवल जातिवाद से, भाषावाद से,
कि वो अपने विधायक सांसद नहीं संभाल पा रहे हैं। अगर वो
जी जी अभी
संप्रदायवाद से,
जीत भी जाते हैं, कहीं
लेते हैं आपको,
क्षेत्रवाद से जोड़कर
जनता जिता भी देती है तो
दीक्षित जी अभी लेते हैं,
केवल जो है एक बात।
वो जी
देशमुख भाई लेते हैं जी। जी मयंक भाई बात पूरी करिए अपनी।
वो लोग अपना आपस में एक मंडी सजा के बिक जाते हैं। देखिए, अब कांग्रेस से तो किसी को कोई उम्मीदें रही नहीं है, जनता को जो थी भी वो इन्होंने अपनी खो दी है।
अच्छा।
जहां तक मैं देख रहा हूँ, भारतीय जनता पार्टी 2024 में आज की डेट में तो लोगों को मजबूत लग रही है, लेकिन आने वाला समय भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत खराब होने वाला है।
अच्छा।
और अगर तीसरा मोर्चा बनता है, महागठबंधन बनता है, तो अवश्य ही वो महागठबंधन के जितने भी दल हैं अपने अपने राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को हराने का अगर काम कर ले गए तो बहुत बड़ी बात नहीं है।
जी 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 जी।
मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी के सर,
महागठबंधन में कांग्रेस भी रहेगी अगर आप कह रहे हैं? कांग्रेस रहेगी महागठबंधन में?
हाँ जी, नहीं देखिए, कांग्रेस, देखिए हिंदुस्तान की जनता, खासकर उत्तर भारत के लोग कांग्रेस से ही नफरत करते हैं।
महागठबंधन की बात कर रहे हैं, कांग्रेस नहीं रहेगी। जी अच्छा।
और कांग्रेस से नफरत क्यों? कांग्रेस के युवा नेताओं से नहीं करते हैं।
जी
जो वहां पर एक G23 नाम का संगठन है, उसमें अलग से चलता है।
अरे यार, सीमा में रह के बोलो, अभी निर्धारित क्या कुछ भी।
वो G23 जब तक रहेगा कांग्रेस पार्टी बहुत नीचे जाती रहेगी। तो खैर वो उनकी पार्टी का अपना मामला, हमें उसमें कुछ नहीं कहना है।
अपना परिवार बचा लो, अपना परिवार बचा लो भैया।
हमारा यह कहना है कि जितने भी क्षेत्रीय दल हैं वो सब मिलकर अगर चुनाव लड़ते हैं
समाजवादी कौन असली है ये सिद्ध कर लो, <laughs> कांग्रेस के
जी
अपने अपने राज्यों में, कांग्रेस और भारतीय जनता
चक्कर में ना रहो।
जी चलिए ठीक है।
पार्टी का सफाया वो कर ले जाएंगे, बहुत आसानी से कर ले जाएंगे, क्योंकि क्षेत्रीय दलों को वहां प्रदेशों की जनता बहुत ज्यादा पसंद करती है, तो ये लोग खत्म
समाजवादी का असली ध्वजवाहक कौन होगा, जनता किसे समर्थन देगी, ये संशय को दूर करो पहले।
मयंक भाई, फिरोज भाई कुछ बोल रहे हैं, जल्दी फिरोज भाई जल्दी बात
हो जाएंगे। और
अरे समाजवादी विचारधारा का ध्वजवाहक कौन होगा, असली नकली कौन सिद्ध होगा, जनता किसको के साथ जाएगी किसके साथ नहीं जाएगी, ये सिद्ध कर लो।
कीजिए।
पहले घर की बात कर लो, क्या पार्टी है, क्या विचारधारा है, क्या गवर्नेंस है, चाचा भतीजा कौन भारी है, तब कांग्रेस पर टिप्पणी करना।
समय आएगा तो देख लीजिएगा।
अभी आप निर्णायक बात कर, उनके गौरव जी समझदार पत्रकार हैं, आपको उलझा रहे हैं, आप उसको भारतीय जनता पार्टी की लड़ाई को हल्का करने का काम कर रहे हैं।
मैं कांग्रेस पर टिप्पणी नहीं कर रहा हूं, कांग्रेस पर टिप्पणी मैं नहीं कर रहा हूं। एक छोटा सा बच्चा कांग्रेस पर टिप्पणी कर जाता है, एक छोटा अदना सा बच्चा जो कल राजनीति में आता है वो कांग्रेस की औकात को जानता है कि कांग्रेस उत्तर प्रदेश में तो आप जीरो हैं, उत्तर प्रदेश में आप इस बार रायबरेली नहीं बचा पाएंगे।
हाँ तो कर नहीं, टिप्पणी करना आपका अधिकार है। अरे भाई बता दिया, असली बता दिया, नहीं समाजवादी के सिपाही हो।
एहसान मानिए समाजवादी पार्टी का कि 2 सीटें आपको मिल गई विधानसभा में, एहसान मानिए समाजवादी पार्टी का कि
दर्शक ने बता दिया आप नहीं समाजवादी के सिपाही हो।
जी
रायबरेली बच गई। हम कह रहे हैं चैलेंज के साथ सोनिया गांधी जी को भेज दीजिएगा रायबरेली लड़ने के लिए।
जी
समाजवादी पार्टी ने यदि अपना कैंडिडेट उतार दिया, कांग्रेस दिखेगी नहीं, कांग्रेस दिखेगी नहीं कहीं पर।
अरे कन्नौज
चलिए ठीक है, ठीक है, चलिए
मैं सोनिया गांधी जी नहीं दिखेंगी, मैं इतनी बड़ी बात बता रहा हूं आपको।
भाजपा ने दबाव डाल दिया क्या? दीक्षित जी ने डिबेट में आने के पहले आपको धोंक दिया धर के क्या?
और ये आप जैसे लोगों की वजह से है, ये G23 की वजह से है।
दीक्षित जी वाह,
आप लोगों को
चलिए
दीक्षित जी वाह, खेल कर गए।
विपक्षी दलों से लड़ने में मजा आता है।
दीक्षित जी
चलिए
आपकी लड़ाई भारतीय
आपने क्या खेल कर दिया?
चलिए चलिए चलिए
जनता पार्टी से नहीं, आपकी लड़ाई विपक्षी
अरे अभी तक तो ये
चलिए
दलों से है, आपकी लड़ाई
बात गुपचुप थी,
चलिए
क्षेत्रीय
गुप्त थी,
चलिए चलिए चलिए
दलों से है।
आपने कौन सी नस दबा दी इनकी?
कांग्रेस को अपना दिल बड़ा करना चाहिए, लेकिन बहुत छोटे दिल की पार्टी है।
भाजपा ने कौन सी प्रेशर पॉलिटिक्स कर दी भाई?
जी
कांग्रेस का दिल बहुत छोटा है।
अरे भारतीय जनता पार्टी के दबाव में सरेंडर कर दिए, क्या बात करते हो?
चलिए चलिए ठीक है, ठीक है, चलिए
कांग्रेस का दिल बड़ा करिए मान्यवर, बड़ा दिल करिए।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है मयंक भाई, ठीक है।
100 से ऊपर सीटें दी थी, साथ में सिमट गया।
अतवारा जी जी, अतवारा भाई आपको आवाज आ रही है?
बिहार में आपका
अरे बुजुर्गों
ठीक है,
क्या हुआ?
का एहतराम कीजिए।
समय समय कम है मयंक भाई, समय कम है,
बिहार में अगर लालू यादव ना होते तो जो सीटें मिली वो भी ना मिलती आपको।
समय समय कम है।
अब की चुनाव लड़िएगा, पता चल जाएगा आपको।
चलिए ठीक है, अतवारा भाई अपनी बात पूरी करिए, फिर भैया को लेते हैं।
उत्तर भारत में सफाया है आपका।
अतवारा भाई बात पूरी करिए जी, बोलिए बोलिए
जी जी, अरे ये दोनों लोग चुप हो जाएं, ये दोनों लोग चुप हो जाएं। देखिए, स्पष्ट कर दूं कि कश्मीर से कन्याकुमारी और कच्छ से कामरूप तक भारत का बड़ा हिस्सा है और कोई एक पार्टी ये कहे कि भारतीय जनता पार्टी को कश्मीर से कन्याकुमारी और कच्छ से कामरूप के हिस्से में हर जगह हम टक्कर दे देंगे तो शायद असंभव है।
जी। जी जी
आम आदमी पार्टी भी दो एक प्रदेशों में जीत करके जो अपने गुबार में है, हमें लगता है कि उनको भी अभी समझने की जरूरत है, वो भी समझें कि हम भारतीय जनता पार्टी को कैसे टक्कर देंगे।
जी ठीक है
साथ ही आत्मविश्वास में उनको नहीं जाना चाहिए।
जी।
और दीक्षित जी से मैं कहूंगा कि हमारी तरह टोपी पहन के बैठा करें, नहीं तो ये कांग्रेस वाले हैं, ये बाल ही गिरने लगते हैं।
जी जी <laughs> जी बिल्कुल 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 जी जी जी
मैं इसीलिए टोपी पहन के बैठता हूँ। कांग्रेस वालों को कश्मीर से कन्याकुमारी और कच्छ से कामरूप देखना चाहिए तो ये बाल गिरना शुरू कर देते हैं।
क्या बात है जी, बहुत बढ़िया जी
किसी के बाल मत गिनो भाई, कम से कम इतना करो कि जनता के बीच में जाओ।
जी
हम तो कहते हैं कि हमारे साथ आइए, सब लोग साथ आइए, हम लोहिया के विचारों के साथ आगे बढ़ेंगे, भारतीय जनता पार्टी को टक्कर देंगे, इसमें कोई दो राय नहीं।
जी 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 ठीक है।
पवन भैया हमारे साथ जुड़े। पवन भाई, क्या कंक्लूजन रहना चाहिए जो चर्चा हुई है? सभी दल अपने अपना पक्ष रख रहे हैं। कांग्रेस का कहना है कि हम चुनौती बनेंगे, दीक्षी के कहना है कि उनके लिए कोई चुनौती नहीं बनेगा, आम आदमी पार्टी कहना है कि हम चुनौती बनेंगे, सपा का अपना एक जना जा रहा है। क्या मानते हैं पवन जी इसके बारे में?
गौरव जी इसमें कोई दो राय नहीं बड़ा अच्छा लग रहा था।
जी, जी,
पांच पांच प्रवक्ता महोदय हमारे बैठे हैं हम लोग के बीच में ये मुंगेरी लाल के हसीन सपने इसी टीवी चैनल पे डिबेट पे होता है केवल ये जितने भी प्रवक्ता महोदय हमारे बैठे हैं इसे भाजपा को छोड़ दीजिए अगर आप चाहे आम आदमी पार्टी है चाहे प्रसपा है सपा है, समझिएगा सपा तो फिर भी कुछ जमीन स्तर पे काम कर रही है।
जी। जी जी। जी, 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 जी,
अभी बोलिएगा आप, कोई दिक्कत नहीं है, दुख होगा थोड़ा, सच्चाई कड़वी लगती है करेले की तरह। आप अगर संगठन मजबूत नहीं करेंगे आप यहाँ टीवी पे चिल्लाने से कोई मतलब नहीं है।
जी,
आपके कितने सदस्य हैं, आप कितना एक्टिव कर रहे हैं, पब्लिक के लिए आप क्या कर रहे हैं, कितना आप जमीन स्तर पे उतर रहे हैं, ये सब एक चक्रव्यूह का खेल है चक्रव्यूह समझिएगा मेरी बात को आप गौरव जी, ये चक्रव्यूह का खेल है।
जी।
ये भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छी तरह खेल लेती है। ये कुछ गलत नहीं कर रही भारतीय जनता पार्टी, ये राजनीति है, इसी को राजनीति कहा जाता है। इस राजनीति के तहत ही गेम हो रहा है। आम आदमी पार्टी उत्तर प्रदेश में इधर एक साल में बढ़िया लड़ाई में आएगी, देखते रहिए सर ठीक है।
जी,
ये सब एक प्लानिंग है इसमें जितने छोटे छोटे हमारे विचारधारा वाले, जो बड़े बड़े विचारधारा वाले पार्टी हैं, ये सब एक गठबंधन तैयार करेंगे उस गठबंधन में कांग्रेस आ जाए कोई दो राय नहीं है सर ये भी समझिएगा, महागठबंधन जो तैयार होगा और ये सब भारतीय जनता पार्टी के जो प्लानिंग कर रहे हैं कि हम धराशायी कह देंगे 24 में क्या होगा, तो ये हसीन सपने हैं।
जी। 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 जी।
क्योंकि आपको अगर काम करना होगा, मोदी जी को हराने की काबिलियत रखते हैं, अगर आप में है हिम्मत तो आपको जमीन स्तर पे काम करना होगा। यहाँ टीवी चैनल पर बैठ करके आप कुछ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी जो हम लोग देख रहे हैं संगठन से बहुत मजबूत है। आप किसी भी परिवार में चले जाइए, वहां पे लोगों का हाल चाल लेने वाले व्यक्ति मिलते हैं। अगर विधायक नहीं मिलता है, समझिएगा सर, विधायक नहीं हाल चाल लेता है तो संगठन के लोग फोन करके पूछते हैं कि भैया क्या हाल है, कैसे हैं, परिवार में सब कुशल मंगल है, भले वो कुछ आपको दे या ना दे। जनता को ये चाहिए कि हमारा सुख दुख कोई पूछने वाला व्यक्ति है ना। कांग्रेस दिखाई पड़ती। कांग्रेस का तात्पर्य यह है पार्टी बड़ी है। हम पार्टी की बात उस समय किए थे कि भारतीय जनता पार्टी को अगर कोई टक्कर देने की स्थिति में तो संगठन के रूप में कांग्रेस दूसरे नंबर पे है। लेकिन जब आप सड़क पे नहीं दिखेंगे, आप लड़ाई नहीं लड़ेंगे, पब्लिक के लिए आप मैदान पे नहीं आएंगे, तो दिल्ली से नहीं हो पाएगा। छोटी छोटी मजाकियल वाली चीज आप लोकसभा सत्र में करते हैं, उसका संदेश पब्लिक के बीच में जाता है। आप पप्पू नहीं है राहुल गांधी, सबसे शिक्षित व्यक्ति है, लेकिन कहा गया वही है कि आप जिस स्तर से प्रचार करेंगे वो व्यक्ति वो हो जाता है। अजय कुमार लल्लू इसी सत्र में यूपी सदन, यही यूपी विधानसभा में हम लोग बैठे हुए थे, याद होगा कि अजय कुमार जी को लल्लू नाम से संबोधित किया हमारे महाराज जी आदित्यनाथ जी योगी जी ने, उनको लल्लू लल्लू कह के दो शब्द इस्तेमाल दो बार बुलाया, और उस व्यक्ति ने क्या किया वो हम आप सब जानते हैं।
जी जी हाँ जी जी
उसको गर्व था कि हमारे माँ बाप ने हमारा नाम लल्लू रखा है।
क्या बात।
कहने का तात्पर्य यह है कि धरातल पे मेहनत करना होगा, डिबेट पे चिल्लाने से आप बड़े नहीं हो जाएंगे और न ही आप मजबूत हो जाएंगे।
जी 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 जी
इस सच्चाई से नकारा नहीं जा सकता है कि भारतीय जनता पार्टी अभी सबसे मजबूत पार्टी है, 2024 में भी सबसे मजबूत पार्टी है, इससे भी नकारा नहीं जा सकता है।
जी ठीक है जी जी
अब समाजवादी पार्टी किस स्तर से अपनी मजबूती और टिकट के दावेदारी, आप याद करिए विधानसभा का चुनाव हुआ है और ये नेताजी हमारे सपा के बैठे हैं, समाजवादी पार्टी बहुत अच्छी लड़ाई में थी, लेकिन विनाश काले विपरीत बुद्धि, अखिलेश यादव जी हमारे जब टिकट का आखिरी समय था, दो सेक्शन का बाकी था इनका, तुम ले जाओ, सर्टिफिकेट बांट रहे थे सर, ये विधानसभा का टिकट है, सर्टिफिकेट है, ले जाओ।
जी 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 हाँ जी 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 जी
क्या हासिल हुआ है ये अखिलेश यादव जी को आज भली बात मालूम है।
जी
तो मेहनत करना पड़ेगा, उसके लिए आप bjp के साथ ना हो तो उनके साथ आप काम करिए और काम करने का तरीका सीखिए, फिर आप आगे आइए तो ज्यादा अच्छा होगा।
ठीक है जी ठीक है ठीक है। मैं बताऊं, ये पवन श्रीवास्तव जी वरिष्ठ पत्रकार है, कुछ समय पहले उन्होंने एक डिबेट पर आए थे, उन्होंने बताया था कि बहुत जल्दी समाजवादी पार्टी और सुभाषपा का गठबंधन टूटने वाला है और ये उन्होंने यहाँ पर ऐलान किया था, एक प्रकार से बताया था, और जो समय सीमा बताई थी उसी समय सीमा के अंदर सुभाषपा और सपा का जो गठबंधन था वो टूट गया। तो इस महत्वपूर्ण चर्चा में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। पर एक बात तो स्पष्ट हो चुकी है कि इस बार जो 2024 के चुनाव है बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। अब जो दल मेहनत करेगा, जो संगठन को मजबूत करेगा, जो जनता के लिए धरातल पर उतरेगा, जो जनता के लिए संघर्ष करेगा, जनता उसी को लिए जनाधार अपना देगी। अब यहाँ पर आम आदमी पार्टी हो या सबसे बड़ी पार्टी कांग्रेस हो या समाजवादी पार्टी हो, उत्तर प्रदेश के रास्ते ही केंद्र की सत्ता की चाबी मिलती है। अब उत्तर प्रदेश में ये दल किस तरह प्रदर्शन करेंगे ये आने वाला वक्त बताएगा। पर एक बात तो साफ है, अगर आपको bjp को हराना है तो bjp की तरह ही मेहनत करनी पड़ेगी, विचार करने पड़ेंगे और उसी तरह धरातल पर उतरना भी पड़ेगा। तभी हम bjp को आने वाले समय में जो हमारे विपक्षी पार्टियां हैं वो टक्कर दे पाएंगे। अन्यथा जो परिणाम 14, 19, 17 और 22 में आए वही परिणाम 2024 में भी दोबारा पुनरावृत्ति हो सकती है। तो इस चर्चा में जुड़ने के सभी का बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप।